भारती ये मंदिर पूजा या प्रार्थना का स्थान नहीं है क्या आप ये जानते हैं? ये पूजा या प्रार्थना का स्थान नहीं है आज चुकि आप नहीं जानते कि और क्या करें तो आप जाकर वही कर रहे हैं जो हर कोई करता है भारती ये मंदिर में कभी कोई प्रार्थना नहीं कराता एक पुरा विज्ञान है मंदिर बनाने का एक पुरा विज्ञान है इसे आगम शास्त्र कहते हैं अगर मूर्ती का रूप और आकार मूर्ती की मुद्राएं प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए इस्तमाल में लाए गए मंत्र, गर्ब ग्रहका, रूप, और आकार, बहरी परिक्रमा, ये सभी चीजें, ये पांच मूल तत्व हैं, अगर इन पांच चीजों को ठीक से व्यवस्थित किया जाए, तो ये उर्जा का एक बहुत शक्तिशा प्रतिष्ठान बन जाएगा, तो इस परंपरा में आपको बताया जाता है कि हर दिन सुभा इस से पहले कि आप काम या कहीं भी जाए, आपको सबसे पहले नहाना चाहिए, फिर जाकर कुछ समय मंदिर में बैठना चाहिए, और तब दुनिया में चीजें करनी चाहिए, ये अगर आपका नुकसान मेरा फाइदा है, अगर आप एक खास तरह से नहीं है, तो आपके जीवन के हर लेन देन में टकराव की संभावना होती है, क्या ऐसा नहीं है? हाँ? हर एक शब्द जो आप बोलते हैं, हर छोटी चीज जो आप लेते देते हैं, हर जगा आप किसी के स लड़ सकते हैं, क्यूंकि हर चीज में ये ऐसा ही है, अगर आपको किसी को कुछ प्राप्त करना है, तो किसी को कुछ खोना होगा, यही भावतेकस्तित्व की प्रकृती है, जब ऐसी बात है, तो जब तक आप भीतर एक खास तरह से नहीं हो, जब तक आपने अपने भीतर क पटने को आमदा हो जाएंगे, है की नहीं? सडक आपकी समपत्ति नहीं है, अगर आप बस अपनी लेन से दूसरे की लेन में जाते हैं, या वो आपकी लेन में आता है, या कुछ होता है, मैंने लोगों को पूरी तरह भड़कते हुए देखा है, और क्या आप ऐसा देखते अगर आप अपने भीतरे खास तरह से नहों, तो हर लेन देन एक टकराव होता है, तो हर दिन आप मंदिर जाते हैं, अपनी बैटरी चार्ज करते हैं और फिर बाहर जाते हैं ताकि आप दिन को आसानी से गुजार कर वापस आएं, इस परमपरा में ये भी कहा गया है, कि ज अब आप खुद की बैटरी चार्ज कर रहे हैं, अब आपको सारवजनिक चार्जिंग स्थान पर जाने की जरूरत नहीं है, तो भारती ये मंदिर कभी भी पूजा या प्रार्थना का स्थान नहीं था, आज भी नहीं है, हालां कि लोग धीरे धीरे इसे चर जैसा बनाने क कोशिश कर रहे हैं, जहां वे जाते हैं, प्रार्थना करते हैं और ये और वो मांगते हैं, वरना इस परंपरा में आप से कहा गया है कि वहां जाकर आपको कुछ समय बैठना चाहिए, कम से कम दक्षिन भारत में आज भी ऐसा है, मुझे लगता है कि उत्तर में आमतोर ये खत्म हो गया है और जो लोग दक्षिन भारत से आते हैं, वो जानते हैं कि मंदिर में कुछ समय बैठना चाहिए, पर अब वे भी अपने शरीर की तली को बस जमीन से चुकर वापस चले जाते हैं, ऐसे जीवंत मंदिर मौजूद हैं, जो बहुत ही शक्तिशाली हैं, आपक जो इंसान ध्यान के बारे में कुछ भी नहीं जानता, वो भी बिना किसी निर्देश के वहाँ बैठ कर ध्यानमगन हो जाएगा, वो उर्जा ही वैसी है, अगर आप थोड़े समवेदन शील हैं, तो ये आपको रीड की जड़ से हिला देगा, ये इतना शक्तिशाली है, आ तरह कई तरह के मंदिर बनाए गए, इसका एक पूरा विज्ञान है, दुर्भागे से इसके रखरखाव की जानकारी नहोने के कारण हमने बहुत सारे मंदिर खत्म कर दिये हैं, हमने उन्हें खत्म कर दिया है, और आज हम मंदिरों को शौपिंग कॉम्पलेक्स की तरह बन चाहते हैं, तो आपने ऐसी चीजें बनाएं, पर मंदिर अपने मूल रूप में एक बहुत शक्तिशाली उर्जा केंद्र होता है, ये लोगों को जीवन के एक बिलकुल अलग आयाम से परिचित कराने का साधन है, उसे खत्म नहीं होना चाहिए, उसे दुनिया में मौजू ये बहुत महत्वपूर्ण है, पर इसका विज्ञान आम तोर पर खो गया है, इसे सिर्फ कर्म कांड की तरह किया जा रहा है, इसमें शामिल जटलताओं को बिना जाने किया जा रहा है